अस्सलाम वालेकुम cooking with seema khan में आज हम बनाएंगे आलू और soyabean ki sabji. ये सब्ज़ी प्रोटीन से भरपूर होती है। इसमें भरपूर प्रोटीन पाया जाता है soyabean में। इसे आप हफ्ते में एक दिन ज़रूर बना के बच्चों को खिलाइए। चलो इसे बनाना हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मैंने 100 ग्राम soyabean को गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगा दिया था। उसके बाद इसे अच्छी तरह धो के निचोड़ के छान लिया है। यहाँ कढ़ाई रख दी है गैस पे और इसमें मैंने आधा कटोरी तेल डाल दिया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू को टुकड़ों में कट करके फ्राई कर लेंगे। अब आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, इसे निकाल लेंगे। अब हम soyabean को फ्राई कर लेंगे। soyabean को हमें पाँच मिनट तक फ्राई करना है। अब इसे भी निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हमने थोड़ा सा तेल और डाल दिया है, आधा कप के करीब। अब इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज को स्लाइस करके डाल दिया है। प्याज को हमें गोल्डन कलर होने तक फ्राई करना है। प्याज गोल्डन फ्राई हो चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे और दो चम्मच दही में डाल के हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अब तेल में कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जिसमें आधा चम्मच ज़ीरा है और दस बारह दाने काली मिर्च के हैं और एक टुकड़ा दालचीनी का और एक तेज़पत्ता। अब इसमें एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। गैस की आंच को कम कर देंगे। यहाँ मैंने दो टमाटर को बारीक चॉप करके डाल दिया है।
अब कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें पाव चम्मच हल्दी है, एक टीस्पून धनिया पाउडर है, हाफ़ टी स्पून तीखी वाली मिर्च है और हाफ़ टी स्पून कश्मीरी मिर्च है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को पकने के लिए हम रख देंगे। मसाला पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब गैस का चूल्हा तेज़ कर देंगे और मसाले की भुनाई करेंगे। मसाला अच्छी तरह भून चुका है तो इसमें आलू और soyabean ki sabji डाल दिया है हमने। अब इसमें एक हरी मिर्च बारीक काट के हमने डाल दिया है। अब हमने इसमें प्याज और दही का पेस्ट डाल दिया है, जिसे हमने मिक्सर में बारीक पीस लिया था। सबको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसमें हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा कटा हुआ हरा हरा धनिया डाल देंगे और सब कुछ अच्छी तरह मिक्स करके धीमी आंच पे पकने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे दही का पानी खुश्क होने तक। अब दही का पानी खुश्क हो चुका है। अब दो मिनट तक हम तेज़ आंच पे इसकी भुनाई करेंगे। मसाला अच्छी तरह भून चुका है। अब इसमें हमने एक गिलास गर्म पानी डाल दिया है। आप ग्रेवी पतली या गाढ़ी अपने टेस्ट के हिसाब से रखें। अगर आप पतली ग्रेवी रख रहे हैं तो नमक एक बार चख लें। अब इसे हमने पकने के लिए धीमी आंच पे छोड़ दिया है आलू के गलने तक। अब आलू हमारा गल चुका है। अब हम एक बघार तैयार करेंगे, जिसमें हमने तेल में चार से पाँच जवे लहसुन के बारीक कटे हुए डाल दिए और एक सूखी लाल मिर्च। लहसुन जब लाल हो जाए तो इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। अब इन सबको हम सब्ज़ी में बघार देंगे।
अब हमारे soyabean ki sabji तैयार है। ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। आप इसे गर्मा गर्म चपाती के साथ या राइस के साथ खाएं, ये बहुत ही मज़े के होते हैं। आप इसे ज़रूर बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बहुत प्रोटीन से भरपूर रहता है। ये बहुत ताकत वाली सब्ज़ी है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी रेसिपी को लाइक और शेयर कीजिए। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।